हेलो फ्रेंड्स, आज के इस नए वीडियो में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, बिहार से संबंधित सामान्य ज्ञान आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें, अंत तक देखिए इस वीडियो को, क्योंकि जो क्वेश्चन मैं इसमें डिस्कस करने जा रहा हूं दोस्तों, ये ज़रूर से ज़रूर आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों सभी तरीके के प्रतियोगी परीक्षाओं में ये क्वेश्चंस आपको मदद करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दूसरों के साथ शेयर जरूर कीजिए। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही सामान्य ज्ञान से संबंधित वीडियो मैं हर दिन चैनल पर अपलोड करता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को अब शुरू करते हैं। किस फसल के उत्पादन में बिहार देश में अग्रणी है, यानी कि सबसे अव्वल है, फर्स्ट नंबर पे है? चावल, गन्ना, मखाना या बांस? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आपको बताना है कि इनमें से किस फसल के उत्पादन में बिहार देश में पहले स्थान पे है। और दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, मखान। बिहार में डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? रेशम के लिए, जूट के लिए, चमड़ा के लिए या फिर सीमेंट के लिए? और दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, चमड़ा, यानी कि डालमिया नगर चमड़ा के लिए प्रसिद्ध है। पूर्वी मध्य रेल का रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पूर्वी मध्य रेल क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, हाजीपुर। और दोस्तों हाजीपुर आपको कहाँ, किस जिले में मिलेगा? तो ये आपको मिलेगा वैशाली जिले में। बिहार में केला उत्पादन का प्रसिद्ध क्षेत्र है भागलपुर, हाजीपुर, मुंगेर या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों केला के लिए कौन सा क्षेत्र सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, हाजीपुर। अभी मैंने बताया दोस्तों कि हाजीपुर आपको बिहार जिले में, सॉरी वैशाली जिले में मिलेगा। और दोस्तों मुझे हाजीपुर का केले खाने का सौभाग्य प्राप्त है, क्योंकि दोस्तों मैं हाजीपुर के बहुत ही करीब रहता हूँ। मखान की खेती के लिए देश का अग्रणी राज्य है उत्तर प्रदेश, केरल, बिहार या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा मखान की खेती कहाँ होती है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा होती है बिहार में। तो यहाँ पे ऑप्शन सी बिहार सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शहर बिहार के सबसे पूर्वी भाग में स्थित है? भागलपुर, पूर्णिया, कटिहार या फिर पटना? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, कटिहार। अब चलिए एक बार इसको मैप में देख लेते हैं कि कटिहार कहाँ पे है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि बिहार में कटिहार जो है वो यहाँ पे है। तो अभी आपने यहाँ पे क्वेश्चन में देखा कि सबसे पूर्वी भाग में, मतलब एकदम पूर्व में कौन सा है, तो कटिहार है। आप मैप में आप, मैंने आपको दिखाया कि कटिहार कहाँ पे है। पटना आप देख सकते हैं कि पटना यहाँ पे है, और कौन सा शहर है, पटना, भागलपुर और पूर्णिया। तो चलिए अब देखते हैं भागलपुर और पूर्णिया कहाँ पे है। दोस्तों आप मैप में देखिए कि यहाँ पे तो आपको पटना हो गया, ये है कटिहार, ये है आपको यहाँ पे पूर्णिया मिल गया, और दोस्तों भागलपुर आपको इस साइड को मिल जाएगा। आप एक बार मैप में देखिए, आप भी ढूंढिए, मैं भी ढूंढता हूँ। यहाँ पे है जमुई, नवादा, गया, औरंगाबाद, कैमूर, भोजपुर, पटना, वैशाली, मुजफ्फरपुर। दोस्तों यहाँ पे मुझे अभी भागलपुर दिख नहीं रहा, बट आप देख सकते हैं ये रहा भागलपुर, ये रहा, ये इसी के पास में है। तो दोस्तों कटिहार जो है वो सबसे ज़्यादा पूर्वी भाग में माना जाता है, क्योंकि आप देखिए ये जो कटिहार का पूरा बंगाल के साथ ये बॉर्डर शेयर कर रहा है, तो सबसे पूर्वी भाग में कटिहार ही है। भागलपुर भी यहीं पे है, पूर्णिया भी यहीं पे है, लेकिन कटिहार सबसे पूर्वी भाग में पड़ रहा है। निम्नलिखित झीलों में से कौन सी बिहार में स्थित है? सांभर झील, अनुपम झील, सुखना झील या कामा झील? तो दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, अनुपम झील। बिहार आने वाला पहला अंग्रेजी यात्री था Peter Mundy, Bishop Heber, John Marshall या रॉल्फ फिच। दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, रॉल्फ फिच। सम्राट अशोक के पिता थे बिंबिसार, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार या बृहद्रथ। और यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन डी, बिंदुसार। सम्राट अशोक के पिता थे बिंदुसार। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है पाली, संस्कृत, प्राकृत या फिर हिंदी। और यहाँ पे सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, पाली। बिस्मिल्लाह खां संबंधित थे संतूर वादन से, तबला वादन से, बांसुरी वादन से या फिर शहनाई वादन से। और यहाँ पे सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, शहनाई वादन। महाकवि विद्यापति किस युग के कवि थे? आधुनिक काल के, मध्यकाल के, प्राचीन काल के या प्रागैतिहासिक काल के? तो दोस्तों यहाँ पे जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, मध्यकाल। महाकवि विद्यापति मध्यकाल के कवि माने जाते हैं। दिनकर जी अपनी किस रचना से राष्ट्रकवि के रूप में प्रतिष्ठित हुए? उर्वशी, हुंकार, धूप छांव या फिर रेणुका? यहाँ पे सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, रेणुका।
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कहाँ के रहने वाले थे? मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश या इनमें से कोई नहीं? और दोस्तों इसका सही उत्तर आप लोगों को पता होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर है option B, Bihar. Doctor Rajendra Prasad Bihar के रहने वाले थे। आगे चलकर ये भारत के पहले राष्ट्रपति भी बने थे। और दोस्तों इनका जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को हुआ था। इनका देहांत 28 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को हुआ था। तो दोस्तों क्योंकि ये बिहार के रहने वाले हैं तो इनके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए कि किस जगह पे इनका जन्म हुआ है, किस वर्ष में इनका जन्म हुआ है, किस वर्ष में इनका देहांत हुआ है, क्योंकि दोस्तों ये बिहार के रहने वाले थे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया है। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि ऐसे ही सामान्य ज्ञान से संबंधित वीडियो मैं हर दिन आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आने वाली जो मेरी वीडियोज़ हैं आपको नोटिफिकेशन तभी मिलेगी जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सो मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।